अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। आज मैं बनाने लगी हूँ आलू के कबाब। ये मैंने आधा किलो आलू लिया है, ये मैंने मिक्स सब्ज़ी ली है, गाजर होगी, बंद गोभी, शिमला मिर्च। ये मैंने बारीक बारीक काट लिया लंबी साइज़ में, बारीक बारीक काटनी है आपने। ये ब्रेड क्रम्स लिए, एक अंडा लिया है मैंने, और ये थोड़ा सा मैंने चिकन लिया है, कीमा है चिकन का। आप चिकन भी ले सकती हैं बोनलेस। तो ये मैं इसको फ्राई पैन में पहले ऑयल डाल दूँगी, फिर मैंने ये चिकन डालना है। ऑयल आपने कम ही डालना है इसमें, बराए नाम ही हो बस। ये मैं सबसे पहले इसको ब्राउन करूँगी क्योंकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। नमक डाल के मैं फ्राई करूँगी इसे, इसमें नमक डाल दूँगी ना मैं अपने हिसाब से। मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है, तो इसे मैं अच्छे से अब फ्राई करूँगी। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो फिर इसमें दूसरे स्पाइसेस मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये देखो सा ये ये देखो ब्राउन हो रहा है। इसे अच्छे से मैंने फ्राई करना है, इसी की स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाए। चिकन जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो स्मेल भी नहीं आएगी चिकन में। ये देखो अच्छे से फ्राई हो गया है। अब ऑयल भी ज़्यादा नहीं लग रहा है इसमें, सारा जज़ब कर लिया है इसने चिकन ने ऑयल। तो इसमें अब मैं दो ढक्कन भर के मैं चिली सॉस ऐड कर दूँगी और दो ढक्कन ही सोया सॉस के जाएंगे इसमें। अब मैं इसमें दरा मिर्च डाल दूँगी हाफ़ चम्मच। आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा जितनी आपको स्पाइसी चाहिए। मैं तो अपने हिसाब से डाल रही हूँ क्योंकि हमारे घर में बहुत ज़्यादा स्पाइसेस खाते हैं, नमक मिर्च बहुत ज़्यादा होती है, करारी चीज़ें पसंद हैं हमारे घर। ये मैं सूखा धनिया डाल दूँगी इसमें पिसा हुआ, और इसमें मैंने गरम मसाला डाल दिया था। अब इसकी अच्छे से भुनाई करूँगी, लाल मिर्च नहीं ऐड करनी। अब इसको मैं अच्छे से भुनाई करूँगी क्योंकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। और ये मैं इसमें सब मिक्स सब्जियाँ डाल दूँगी जो से मैंने बारीक बारीक काटनी है, आपने भी बारीक बारीक काट के ना तो आपने इसमें शामिल कर देनी है। तो इसके इस, इसे ना दस पाँच मिनट के लिए आपने इसकी भुनाई करनी है क्योंकि ये अच्छे से गल जाए। बारीक मैंने इसलिए काटी है कि जल्दी से गल जाएगी। बंद गोभी, शिमला मिर्च, गाजर। अब मैं इसकी पाँच दस बस भुनाई करूँगी। ये देखो मेल्ट हो गई है इसमें। <clears throat> चिकन भी हमारा गल चुका है। मैं इसे उतार दूँगी। ये आलू मैंने मैश करके रख दिए थे और ये हरी मिर्च है और प्याज है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आलू आपने सख्त रखने हैं, इतने नरम नहीं रखने। जब ये चीज़ें ऐड होंगी तो आपके आलू सही रहे। आप नरम रखेंगे ना तो आपके आलू के कबाब नहीं सही बनेंगे, वो टूटते ही जाएंगे। इसीलिए मैंने ज़रा आलू सख्ती रखे हैं। ये देखो, कांटे की मदद से मैं इसे ला रही हूँ। आलू भी गर्म है तो वो भी, आलू तो ठंडे हो गए थे कब के, तो ये मसाले गर्म थे। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आप इस दौरान नमक मिर्च चेक कर लिए कि चेक कर लिए जा कि इसमें नमक कम ना रह जाए। अच्छे से इसे मेल्ट करना है आपने कांटे की मदद से। पहले तो वो गर्म था, अब ज़रा ठंडा हो गया तो मैं इसे हाथ से ही मेल्ट करूँगी। चाहे नमक इसमें डाल दूँगा, आप चाहे डाल सकते हैं कि नहीं डालना आपने। मैं तो बस टेस्ट के लिए डालती हूँ चाहे नमक। अब मैं इसका बैटर तैयार करूँगी अच्छे से। ये देखो, अब इसकी मैं शेप बनाऊँगी। कबाबों की शेप देनी है आपने, जो से कबाब साइज़ नहीं होते लंबे लंबे, उसकी शेप देनी है। नमक कम लग रहा था इसलिए मैंने और ऐड कर दिया इसमें नमक। आप भी चेक चेक कर लीजिएगा। मैंने तो वही थोड़ा सा नमक ऐड किया था सबसे पहले, बाद में नहीं डाला। अब मैं डाल रही हूँ, नमक कम ही लग रहा था। आप इसे चावलों के साथ खा लिए या रोटी के साथ खा सकते हैं। मटीरियल बना के रख लें बाद में। ये देखो मैंने लंबी साइज़ के कबाब बना लिए। ये ब्रेड क्रम्स है, अंडे में नमक, काली मिर्च मैंने डाल के फेंट लिया ये अंडा। अब ये ऑयल गर्म करने के लिए मैंने रख दिया था। अब मैं इनकी कोटिंग करूँगी। सबसे पहले मैं अंडे में डीप करूँगी, फिर इसे मैं ब्रेड क्रम्स में लगा दूँगी। बहुत ही मज़े के बनते हैं, आप ज़रूर बनाना। मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब ऐसे ही मैं बना के ना दूसरे को भी इसमें शामिल कर दूँ कर दूँगी। ये देखो मैंने बना के, आपने आहिस्ता आहिस्ता फ्राई करने हैं, ये टूट ये जल्दी टूट जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता चम्मच चलाना है आपने।
लाइट ब्राउन करना है, ये डार्क ब्राउन हो गया था जल्दी। ये ब्रेड क्रम्स लगा होता है ना तो जल्दी डार्क हो जाते हैं। आपने थोड़ी देर बाद हिला लेना है, आँच इसकी कम रखनी है। ब्रेड क्रम्स से ना जल्दी फ्राई हो जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता आपने पलटना है इनको। बस मैं दो साइड ही साइड ही पलटूँगी।
दो साइड भी मैंने पलट के अब ये मैंने उतार के रख दिए हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।